ओम पितृदेवताभ्यो नमः। दोस्तों, Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। रात में सोते समय ज़्यादातर लोगों को सपने आते हैं। इनमें से कुछ सपने अच्छे होते हैं तो कुछ बेहद ही खराब होते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार हर सपने का कोई ना कोई मतलब जरूर होता है। स्वप्न शास्त्र में इन सपनों के भी अलग मायने बताए गए हैं। अगर आपको सपने में पूर्वज दिखाई देते हैं तो इसका भी एक खास महत्व होता है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में आकर पूर्वज आपको एक खास संकेत देते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर आपको सपने में अपने मृतक माता पिता को देखा है तो ऐसा सपना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसका मतलब है यह होता है कि आपको अपने कार्यक्षेत्र में जल्दी ही सम्मान मिलने वाला है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर आप सपने में किसी ऐसे व्यक्ति को देखते हैं जो पहले से ही मृत हो तो और आप उसे जानते हो तो यह सपना संकेत देता है आप उस व्यक्ति के प्रति अभी भी लगाव रखते हैं और उनकी पूजा करते हैं, उनको मानते हैं और वह आपको इसीलिए दर्शन देते हैं कि वो आपसे प्रसन्न हैं और आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। अगर सपने में आपको आपके पूर्वज दिखाई देते हैं तो इसका संकेत है कि या तो उनकी कोई इच्छा अधूरी रह गई है या फिर वो आपको किसी आगामी घटना का आभास कर रहे हैं। वही sapne_me_pitru को मिठाई बांटते हुए देखना शुभ माना जाता है। पितरों के नाम से अगर आपको भी ऐसे स्वप्न आते हैं तो पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाना प्रारंभ कर दें। पितरों के नाम से आप दान पुण्य शुरू कर दें और गौ माता का पूजन करें, ब्राह्मण के लिए भी भोजन कराएं, इससे पितृ प्रसन्न होंगे। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में अपने पितरों को मुस्कुराते हुए देखना अच्छा माना जाता है। यह सपना शुभ फल देने वाला माना गया है। कहते हैं कि ऐसे सपने देखने से पितरों की कृपा से घर परिवार में सुख समृद्धि बढ़ती है। यह सपना बताता है आपके परिवार के पितृ देव आपसे प्रसन्न हैं। अगर आपने सपने में अपने पितरों को स्वयं से बातें करते हुए देखा है तो यह इस बात का संकेत है कि वो आपको भविष्य से जुड़ी किसी घटना के बारे में आगाह करना चाहते हैं। स्वप्न शास्त्र में इस सपने को दुर्घटना से बचाने वाला भी माना जाता है। सपने में पूर्वजों को गुस्सा करते हुए देखना शुभ नहीं माना जाता। कहा जाता है कि अगर कोई व्यक्ति सपने में अपने पितरों को गुस्सा करते हुए देखता है तो इसका अर्थ है कि उसके पितृ उससे खुश नहीं हैं। ऐसे सपने ज़्यादातर उन लोगों को आते हैं जिनके घर में पितृदोष लगा हो। अगर आपको भी ऐसा स्वप्न आता है कि पितृ दुखी हैं या पितृ आपसे कुछ मांग रहे हैं या वो परेशान हैं या गुस्से में, तो दोस्तों आपको हो जाना चाहिए सावधान और तुरंत पितरों की शांति का उपाय करना चाहिए। पितरों के निमित्त पूजा करनी चाहिए। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं, मिठाई चढ़ाएं, उनकी परिक्रमा करें पीपल वृक्ष की, साथ ही दान पुण्य करें, ब्राह्मण को भोजन कराएं, गौ माता का पूजन करें। ये उपाय आपको तुरंत प्रारंभ कर देना चाहिए और पितृ गायत्री का जाप करना चाहिए। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।